A. A. आप निवस फिर अडिश में बियार, में भूमी सर्वेक्षन का काम जोरो सोरो से चल रहा है किया अगम एक साल में भूमी सर्वेक्षन का काम कूरा कर लिया जाएगा वैसे में जमिन मालिकों कए कई तरह के पारेशानी का सामना करना पाड़ा है बिहार से कई लोग बिहार से बाहर रहते हैं, रोजी रोटी को लेकर, काम धंधा को लेकर बिहार से दूसरे प्रदोशे में काम करते हैं, वैसे में उन्हें अब चिंता नौकरी के साथ आ रही है, क्योंकि बिहार में जब भूमी सर्वेक्षन का काम हो रहा है, तो नौकरी प पर देशों में जब वो नौकरी करते हैं तो नौकरी खत्म होने का जो है खत्रा बरकरार थेने 20 अगत्स से जमीन सर्विक्षन जारी है जो लोग के लिए नई परिशानी बन गई है बाहर रहने वाले जो बाहर रहकर नौकरी पेशा और रुज़गार करने वाले थे लोग जमीन सर्वे कराने के लिए अपना काम धंदा छोड़ कर हर दिन बड़ी संख्या में गाउं लोट रहे हैं सूत्र बताते हैं कि नौकरी छोड़ कर बाहर से गाउं आया रहे लोगों के सामने इन दो तरह की परिशानी पैदा हो गई है लोगों का एक तरफ गाउं छोड़ने पर जमीन अपनी नाम नहीं होने का डर सता रहा है तो हैं दूसरी तरफ टाइम पर ड्यूटी नहीं लोटने पर नौकरी का खत्र सता रहा है जो बाहर से यानि दूसरे प्रदेशों में जो नौकरी करते थे दूसरे तरफ यदि वो बिहार नहीं आते जमीन सर्वे में सामिल नहीं होते हैं तो उन्हें जमीन जाने की डर है तो हैं दूसरी जमीन सर्वेक्षर में आए लोगों को ये डर है कि अब समय पर वो ड्यूटी लोगों को अंचल कार्याले और जीला मुख्याले के रिकल रूम में दौर लगाते हुए देखा जा रहा है लगातार जो लोग हैं अंचल कार्याले और जीला के रिकल कार्याले में उसका चकर काट रहे हैं कागजात जुटाने में हलाकि विभाग सपस्ट कर दिया है कि परिवारिक भूमी के कागजात की उलजन ऐसे उलजी हुई है कि उसे ठीक कराने में लोग की काफी परिशानी हो रही है। यह भी कहा जा रहा है कि बहन भूआ अगर इस बात की एनुसी दे देंगी कि हमें भाई बात की जमीन से कोई मतलब नहीं है तो भूमी उनके माईके वालों के नाम पर सर्वे में दर्ज हो जाएगी। जो जमीन मालिक हैं वो काफी परिशान दीख रहे हैं वो काफ़ात को लेकर लगतार कारयाले का चकर काट रहे हैं। जो बाहर से लोग आयानि जो बihार से बाहर से बाहर रहते हैं जो नौक्णी पेशा करने वाले लोग हैं वो बिहार से बाहर आकर अपने काँजात को दुरूस्त करने में लगतार, जो है कारयाले का धिकारी का चकर का ट्रैवयिसे में भी भागनी साफ कर दिया है कि कई ऐसे जिले हैं वहाँ तो जो है दिना की फिक्स कर दिया है कि उस गौँ में जो सिवीर लगेगा कैम्प लगेगा और स्कैम्प के माधम से जो अधिकारी हैं जमीन से जुड़े अधिकारी हैं गिलास्तर के जो अधिकारी हैं उस गौव में सभा में पहुचेंगे उस सिवीर में पहुचेंगे और जो जमीर मालिक हैं वो अपने कागजात दस्ता वेज लेकर अपनी सिकायत लेकर परिशानी लेकर उस अधिकारी के पास पहुचेंगे और अधिकारी जो है तुरुंत उन साफ निर्देश दिया है कि यदि कोई जमीन मालिक आपके पास कोई समस्या लेकर आए तो मर्यादा पूर्बक उनके समस्या का समाधान करे तो वहंँ दूसरी तरफ बिहार में एक बड़ी समस्या रोजगार को जो लोग रोजगार के लिए बिहार से दूसरे प्रदेशों में काम धंधा करते थे रोजी रोटी के लिए बिहार से दूसरे प्रदेशों में जाते थे वो अब जमीन सर्वे के लिए बिहार पहुंच गए हैं और इस जमीन सर्वे में उन्हें काफी परिशानी हो रहे आ रही है फिल्हाल के लिए इतना ही आप देखते रही नियूस फ़र्निशन